चायल सीट से सपाविधायक पूजापाल के बीजेपी में सामिल होने की अटकलें तेज हो गई थी। पिछले दिनों ये चर्चा थी कि बहुत जल्द पूजापाल बीजेपी में सामिल हो जाएंगी। लेकिन पूजापाल ने एक ट्विट कर इसका खंडन किया और लिखा है कि मैं समाजवादी पार्टी में हूँ और रहूंगी दरसल 2005 में राजुपाल की हत्या के बाद पूजापाल ने उनकी राजनीतिक विरासत सम्हाल ली थी जिसके बाद अभी हाल ही में असरप अतीक की हत्या के बाद पूजापाल ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की काफी तारीब की थी और उसके बाद वुपेन चौधरी से भी उन्होंने दो बार मुलाकात की सुत्रों के मुताबिक इस मुलाकात के बाद ये क्यास लगाए जा रहे थे कि जल्द पूजापाल भीजेपी में सामिल हो जाएंगी लेकिन उनके ट्विट के बाद ये सारा मामला खारीज हो गया लेकिन आने वाला ये वक्त बताएगा क्या पूजा पाल अपनी बात पे कायम रहेंगी कैमरामेंट सर्वजीत के साथ सत्यप्रगार्शिंग भारत एक फ्रस लखनो भारती जनता पार्टी जूर चल और परपंच की राजनीती करती है लेकिन भारती जनता पार्टी जो खेल खेलना चाहती है उसमें एक भी कारेकरता नेताओं की तो बात छोड़ दीजिए एक भी कारेकरता भारती जनता पार्टी की इस खेल में कभी भी पार्टी सिपेक नहीं करेगा भारती जनता पार्टी यह नहीं जानती है कि नेता जी ने कितने संघर्सों से, आदर्णी हमारे राष्टी दर्श्री अखलेश यादू ने कितने संघर्सों से, कितनी लडाईयां संपरदाइक सक्तियों से लड़कर के समाजवादी आंदोलन को और समाजवादी पार्टी को नहीं जाएगा भारती जंता पार्टी अपनी चिंता करें भारती जंता पार्टी के बहुत बड़े बड़े च्र। Animus उस ब्योस्तपा में खड़े हैं कि कब समाजवादी पार्टी का बुलावा आ जाए और हम समाजवादी पार्टी में सामिल हो जाएं हमारी चिन्ता छोड़कर के भारती जनता पार्टी को अपनी पार्टी की चिन्ता करनी चाहिए